हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं sports events को। देखो, जो भी sports events 2023 में हुए हैं या फिर जो भी पिछले साल हुए हैं एंड आगे जो भी इनका नेक्स्ट एडिशन होगा, उन सभी को हम इस वीडियो में कवर करेंगे। लेक्चर कंटिन्यू करते हैं एंड यहाँ पर आपको देखो मैं 50 से ज़्यादा प्रश्न कवर कराने वाला हूँ, तो वीडियो को ध्यान से सुनिए। काफ़ी सारे फैक्ट्स यहाँ पर मैंने कवर किए हैं। पहले तो देखो मैं आपको कुछ क्वेश्चंस दिखा देता हूँ जो एसएससी सीजीएल के एग्जाम्स में पूछे गए हैं। 2018 का कॉमनवेल्थ गेम्स पूछा गया है, ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट में आयोजित हुआ था ये। 2022 एशियन गेम्स, देखो 2022 वाला एशियन गेम्स है ना, ये 2023 में आयोजित हो रहा है, ठीक है। ये नाइनटीन्थ एडिशन है इसका, ये चाइना के हांगझोउ शहर में आयोजित होगा। 2024 का यूथ विंटर ओलंपिक की बात करें तो ये जो है साउथ कोरिया के गैंगवोन शहर में आयोजित होगा। 2031 का मेंस वर्ल्ड कप ये इंडिया एंड बांग्लादेश दोनों मिलकर आयोजित करेंगे। एंड संतोष ट्रॉफी जो है 2022-23 वाला उसका चैंपियन पूछा गया था जो कि कर्नाटक रहा है। तो ये सब देखो प्रश्न इस तरह के ना एग्जाम से पूछे आते हैं। खास करके आपको प्रश्न आजकल टफ बनाए जा रहे हैं प्रीवियस ईयर के जो है ना एडिशंस को पूछ के या फिर नेक्स्ट जो आगे होने वाले हैं उनसे रिलेटेड, क्योंकि करेंट वाले जो है हम सब याद कर लेते हैं, ठीक है। लेकिन एग्जामिनर जो है आजकल क्या कर रहा है वो ज़्यादा प्रीवियस ईयर के एडिशन पे फोकस कर रहा है या फिर आगे जो होने वाले हैं उस पर फोकस कर रहा है। तो आपको सारे याद करने हैं। सबसे पहला प्रश्न है हमारा यहाँ पर, चेस वर्ल्ड कप 2023 जो है ये किस कंट्री में आयोजित हुआ है? तो इसका आयोजन जो है अजरबैजान में हुआ है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अजरबैजान की राजधानी बाकू में टेंथ एडिशन था ये। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर हमारे भारत की तरफ से फाइनल में पहुँच गए थे आर प्रज्ञानंद, लेकिन ये फाइनल में हार गए हैं मैग्नस कार्लसन से, जो कि नॉर्वे के काफ़ी मतलब पूरे वर्ल्ड के अगर आप बोलो तो बेस्ट चेस प्लेयर हैं अभी के टाइम में ये। तो आर प्रज्ञानंद जो है ना ये पहले भारतीय बने हैं चेस वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुंचने वाले, ये आपको याद रखना है। And at the age of 18 he is the youngest chess world cup finalist ever to date, ये भी आपको याद रखना है। लास्ट ईयर के जो चैंपियन थे वो थे जॉन क्रिस्टोफ ड्यूबा एंड इस बार के बन गए हैं मैग्नस कार्लसन। थर्ड प्लेस पर आए हैं फाबियानो कारुआना जो कि यूएसए के लिए खेलते हैं, ठीक है। आगे देखो, world athletics championship 2023 held in which country, तो इसका आयोजन जो है हंगरी में हुआ है। आज 27 को जो है यह खत्म हो जाएगा। यहाँ पर देखिए मोटो है विटनेस द वंडर, 19 टू 27 अगस्त ये आयोजित हुआ, आज समाप्त हो जाएगा ये। बात करें तो कहाँ पर, हंगरी के बुडापेस्ट में। 2022 का जो वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप था ये कहाँ पर आयोजित हुआ था, यूएसए में आयोजित हुआ था। यूएसए के दो शहर यूगेन एंड ओरेगान में यहाँ पर आयोजित किया गया था, जिसका मोटो था फील द ग्लोरी। नेक्स्ट है Under 20 world wrestling championship 2023 held in which country? तो इसका आयोजन हुआ है ऑप्शन बी जॉर्डन में, ये आपको याद रखना है। काफ़ी सारे फैक्ट्स हैं यार, सबको याद रखना है। यहाँ पर देखो प्रिया मलिक, अंतिम पंघाल एंड सविता ने गोल्ड मेडल जीते हैं। एक कोई स्टूडेंट है उन्होंने कमेंट किया था कि अंतिम पंघाल जो है वो मेल है, देखो वो है अमित पंघाल, ठीक है, ये है अंतिम पंघाल, ये फीमेल ही है, आपको याद रखिएगा। होस्ट कंट्री इस बार का जॉर्डन रहा है। कैटेगरी एक बार आपको देख लेना है क्योंकि कैटेगरी भी एग्जाम से पूछे जाते हैं। World wrestling championship 2023 is set to be held in which country? तो इसका आयोजन जो है ऑप्शन बी सर्बिया में होगा, याद रखिएगा। सर्बिया की जो राजधानी है बेलग्रेड में, वहाँ पर इसका आयोजन होगा। एंड हाल ही में आपने एक न्यूज़ सुना होगा, जो रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया है इसको सस्पेंड कर दिया गया है, इसकी मेंबरशिप को सस्पेंड कर दिया गया है यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग के द्वारा। तो अभी आगे देखो क्या होता है। इसके बाद बात करें what is the rank of India in Asian athletics championship 2023। तो एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप जो हुआ था उसमें भारत की रैंक पूछी जा रही है आपसे। यहाँ पर सही उत्तर है हमारा थर्ड प्लेस पर रहा है भारत। तो यहाँ पर देखो एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप सबसे पहले आयोजित कहाँ पर हुआ, तो थाईलैंड में आयोजित हुआ, ये याद रखिएगा। थर्ड प्लेस पर इंडिया रहा है, 27 मेडल्स जीते हैं इन्होंने, 6 गोल्ड जीता है। बात करें तो इंडिया तो थर्ड पे रहा, फर्स्ट पे रहा है जापान, सेकंड पे रहा है चाइना। ऑफिशियल मैस्कोट यहाँ का याद रखिएगा, ये काफ़ी खास है, लॉर्ड हनुमान जो है यहाँ पर ऑफिशियल मैस्कोट यहाँ पर रखा गया था एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में। फिर which country pull out as Commonwealth Games 2026 host? तो देखो 2026 जो है ना कॉमनवेल्थ गेम्स को यहाँ पर होस्ट करने वाला था ऑस्ट्रेलिया का ब्रिस्बेन शहर, लेकिन अब जो है ये नहीं करेगा, तो ये आपको याद रखना है। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। यहाँ पर देखो विक्टोरिया जो स्टेट है ना इसका, ये आयोजित करने वाला था लेकिन अब जो है नहीं करेगा। आगे देखिए, where will the Asian Games 2023 be organised, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था ना 2022 वाला, वो एशियन गेम्स 2023 का ही है। तो इसका आयोजन जो है कहाँ पर होगा, हांगझाऊ शहर में, जो कि कहाँ का शहर है, चाइना का है, है ना। एंड यहाँ पर देखो ऋतुराज गायकवाड़ जो क्रिकेटर हैं उनको इंडिया टीम का कैप्टन बनाया गया क्रिकेट टीम का। और जो इंडिया वीमेंस टीम है क्रिकेट की उसकी कैप्टन कौन रहेंगी, हरमनप्रीत कौर। इसके बाद देखो यहाँ पर एशियन गेम्स को सारे मैंने एक जगह पे कवर कर दिए हैं। 2023 एशियन गेम्स कहाँ पर आयोजित हो रहा है, चाइना के हांगझोउ में, नाइनटीन्थ एडिशन है ये। 2026 का एशियन गेम्स आयोजित होगा आइची नगोया में, जापान में, 20वां एडिशन होगा। 2030 का एशियन गेम्स जो है कतर के दोहा में आयोजित होगा। 2034 का एशियन गेम्स जो है सऊदी अरबिया के रियाद में आयोजित होगा। फर्स्ट एशियन गेम्स कहाँ पर आयोजित हुआ था, तो ये हमारे भारत में आयोजित हुआ था, न्यू दिल्ली में। कब, 1951 में। ये एग्जाम में प्रश्न बहुत बार पूछा जा चुका है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिए आप।
एशियन यूथ गेम्स की बात कर लें तो यहाँ पर देखो एशियन यूथ गेम्स 2025 जो है ये उज्बेकिस्तान के ताशकंद में आयोजित होगा, फोर्थ एडिशन है। एशियन यूथ पैरा गेम्स है ये, ठीक है, 2025 का ही, ये भी ताशकंद के उज्बेकिस्तान में ही आयोजित होगा। एशियन गेम्स 2029 की अगर बात करें तो ये जो है नोमपेन में आयोजित होगा, कैम्बोडिया में, जो कि फिफ्थ एडिशन होगा। एंड एशियन गेम्स जो है हर चार साल में एक बार होते हैं, ओलंपिक की तरह। वर्ल्ड कप क्रिकेट का है वो भी चार साल में एक बार होता है, हॉकी का वर्ल्ड कप जो है वो भी चार साल में एक बार होता है, तो ये सब याद रखने हैं। हाँ, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो है ना वो हर साल आयोजित होना होता है, क्रिकेट की बात कर रहा हूँ। World weight lifting championship 2023 will be held in which country? Weight lifting की बात हो रही है यहाँ पर, तो इसका आयोजन जो है किया जाएगा सऊदी अरबिया में। एंड सऊदी अरेबिया की जो राजधानी है रियाद, वहाँ पर आयोजित होने वाला है ये, कब? सितंबर 2023 में। फिर है वर्ल्ड रेसलिंग, यहाँ पर पीछे क्या था वेट लिफ्टिंग, अब है wrestling. World wrestling championship 2023 is set to be held in which country? तो इसका आयोजन होने वाला है सर्बिया में, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, सर्बिया की बेलग्रेड में, ये आपको पता होना चाहिए। फिर है Doha diamond league 2023 was held in which country? Doha किसकी कैपिटल है? कतर की है ना, तो कतर में ही आयोजित हुआ होगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। एंड यहाँ पर नीरज चोपड़ा ने जो है इस लीग को जीता था। फिर यहाँ पर देखो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है। 2023 का जो है बास्केटबॉल वर्ल्ड कप की बात करें तो इंडोनेशिया, जापान एंड फिलीपींस तीनों मिलकर आयोजित कर रहे हैं। 2022 का बास्केटबॉल वर्ल्ड कप की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में आयोजित हुआ था। एंड फोर्टी फोर्थ चेस ओलंपियाड जो है ये चेन्नई में आयोजित हुआ है, ये एग्जाम में पूछा जा चुका है, याद रखिएगा। 2023 का वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप की बात करें तो ये डेनमार्क के कोपेनहेगन में आयोजित हुआ है। 2023 का वर्ल्ड टेबल टेनिस चैंपियनशिप की बात करें तो ये साउथ अफ्रीका में आयोजित हुआ है। एंड 2022 का जो है वीमेंस रग्बी वर्ल्ड कप यह न्यूजीलैंड में आयोजित हुआ है। काफ़ी सारे फैक्ट्स हैं, लेकिन याद सभी आपको करने पड़ेंगे यार। देखो प्रश्न जो है ना आजकल बहुत ज़्यादा स्पोर्ट्स से रिलेटेड पूछे जा रहे हैं। In which city was the Commonwealth Games 2022 held? कहाँ पर आयोजित हुआ था 2022 का कॉमनवेल्थ गेम्स? ये हुआ था बर्मिंघम में। बर्मिंघम शहर कहाँ पर है? यूनाइटेड किंगडम में, याद रखिएगा। एंड ये ट्वेंटी सेकेंड एडिशन था, 2022 में आयोजित हुआ एंड बाईसवां ही एडिशन था। 2023 कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स की बात करें तो ये आयोजित होगा पोर्ट ऑफ स्पेन में, जो कि त्रिनिदाद एंड टोबैगो में आता है। आगे देखिए, आगे यहाँ पर देखो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 से रिलेटेड, आपको सारे पढ़ लेने हैं। यहाँ का मोटो था गेम्स फॉर एवरीवन, एडिशन जो है ट्वेंटी सेकेंड था। पेरी द बुल जो है मैस्कोट था। इंडिया की पोजीशन यहाँ पर रही थी फोर्थ। टोटल मेडल्स इंडिया ने जीते थे 61, जिसमें जो है गोल्ड थे 22, सिल्वर थे 16, ब्रॉन्ज थे 23। बाकी फैक्ट्स आप पढ़ लेना। अच्छा, 2018 का कॉमनवेल्थ गेम्स मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था, ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट में। फ्लैग बीयरर पूछ लेते हैं यार बहुत बार, तो ओपनिंग सेरेमनी में फ्लैग बीयरर थे पीवी संधू जो कि बैडमिंटन खेलती हैं, इनके साथ थे मनप्रीत सिंह जो कि हॉकी के कैप्टन हैं।
क्लोजिंग सेरेमनी में फ्लैग बीरर थे यहाँ पर शरद कमल जो कि टेबल टेनिस खेलते हैं, जिन्हें मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया 2022 में, एंड निखत जरीन जो कि बॉक्सर हैं, ये दोनों क्लोजिंग में थे, ये दोनों ओपनिंग में थे। आगे है which country will host the ICC men's cricket world cup 2023। तो इसका आयोजन जो है हमारे भारत में होना है। आ-, आपको जो है काफ़ी टाइम से ये न्यूज़ पढ़ते आ रहे होंगे, अभी तक तो आपने याद भी कर लिया होगा, एंड अभी जो है अक्टूबर से ये स्टार्ट भी है, तो इंडिया में आयोजित होगा। बात करें एडिशन की तो तेरहवां एडिशन था ये, ठीक है। पुराने में बात करें 2019 का जो क्रिकेट वर्ल्ड कप हुआ था, जिसे आयोजित किया था इंग्लैंड एंड वेल्स दोनों ने मिलकर, ये बारहवां एडिशन था। चैंपियन यहाँ पर जो है इंग्लैंड ही बन गई थी, रनर अप यानी फाइनल में हराया था न्यूजीलैंड को। एंड वीमेन वर्ल्ड कप 2025 जो है ना, ये भी इंडिया में ही आयोजित होगा। तो ये फैक्ट दोनों आपको याद रखने हैं। अभी 2023 वाला जो पुरुष वर्ल्ड कप है एंड 2025 का जो वीमेन वर्ल्ड कप है, इसका भी आयोजन भारत में होना है। यहाँ पर देखो आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप जो है 50 ओवर्स वाले, 2020 की बात नहीं हो रही, 50 ओवर्स वाले की बात हो रही है। 2023 वाला इंडिया में आयोजित होगा। 2027 वाला जो है साउथ अफ्रीका, जिम्बाब्वे, नामीबिया तीनों मिलकर आयोजित करेंगे। 2031 का आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप जो है ये प्रश्न एग्जाम में आ चुका है, इंडिया एंड बांग्लादेश दोनों मिलकर आयोजित करेंगे। 2022 का जो है ICC men's under 19 world cup जो है यह वेस्ट इंडीज में आयोजित हो चुका है, जो कि फर्स्ट टाइम आयोजित हुआ था एंड शायद यहाँ पर चैंपियन जो है इंडिया ही बनी है। एक बार आपको कंफर्म कर लेना ये चीज़, ठीक है। 2025 का जो आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी है यह पाकिस्तान आयोजित करेगा। 2029 का जो आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी है वो इंडिया आयोजित करेगा। आगे देखो, which country hosted the ICC men's T twenty cricket world cup 2022। तो इसका आयोजन जो है कहाँ पर हुआ था? ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया में आयोजित हुआ था ICC men's T twenty world cup 2022 का। इसको जीत लिया था इंग्लैंड ने, फाइनल में हराया था पाकिस्तान को। आठवां एडिशन था। एंड 2021 का men's T twenty world cup की बात करें तो यूएई एंड ओमान ने दोनों ने मिलकर आयोजित किया था, जहां पर चैंपियन बनी थी ऑस्ट्रेलिया। पिछले साल के, पिछले साल की बात करें 2021 वाला की, तो वहां पर ऑस्ट्रेलिया ने जीता, पिछले साल का जीता इंग्लैंड ने, ठीक है। एंड ये ऑस्ट्रेलिया का first T twenty world cup title था, जहां पर ऑस्ट्रेलिया ने फाइनल में हराया था न्यूजीलैंड को। आगे देखो, यहाँ पर ICC men's T twenty world cup जो आगे होने वाले हैं सब लिखे गए हैं, एकदम लाइन बाय लाइन पढ़ लेना है आपको। 2022 वाला ऑस्ट्रेलिया में हुआ, 2024 वाला जो है यूएसए एंड वेस्ट इंडीज दोनों मिलकर करेंगे। 2026 का जो है इंडिया एंड श्रीलंका में आयोजित होगा, तो इंडिया वाले खास करके आपको याद रखने हैं। 2028 का जो है ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड दोनों मिलकर आयोजित करेंगे। 2030 वाला जो है यह इंग्लैंड, आयरलैंड, स्कॉटलैंड तीनों मिलकर आयोजित करेंगे। 2023 ICC women's T twenty world cup की बात करूँ तो यह साउथ अफ्रीका में आयोजित हो चुका है। 2023 ICC under 19 women's T twenty world cup की बात करें तो यह साउथ अफ्रीका में आयोजित शायद होगा, अभी हुआ नहीं है, ठीक है। आगे देखो, In which country will the Asia Cup cricket tournament 2023 be held? ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका पहले आयोजन जो है पाकिस्तान में होना था, तो काफ़ी सारी खबरें आ रही थी कि भारत जो है पाकिस्तान में पार्टिसिपेट करने नहीं जाएगा, जिस वजह से इस टूर्नामेंट को जो है श्रीलंका में भी आयोजित किया कराया जा रहा है। तो पाकिस्तान एंड श्रीलंका दोनों सही हो जाएंगे, तो ऑप्शन डी हमारा ए एंड बी बहुत सही है यहाँ पर, याद रखिएगा। पंद्रहवां एडिशन है एंड 2023 एशिया कप मैंने यहाँ पे लिख ही दिया पाकिस्तान एंड श्रीलंका। चलो आगे देखो, in which country the women's cricket world cup 2022 held? महिला क्रिकेट विश्व कप 2022 जो है किस देश में आयोजित किया गया? तो इसका आयोजन कहाँ पर हुआ? न्यूजीलैंड में आयोजित हुआ ये, ठीक है। एंड बात करें यहाँ पर विनर की, तो ऑस्ट्रेलिया ने खिताब जीत लिया है, सातवीं बार खिताब जीता है वर्ल्ड कप का विमेंस वाला। रनर अप की बात करें तो इंग्लैंड को फाइनल में हराया है। प्लेयर ऑफ द सीरीज रही थी एलिसा हेली जो कि ऑस्ट्रेलिया की हैं। And ICC women's cricket world cup 2025 जो है मैंने आपको पीछे ही बताया था इंडिया में आयोजित होगा। फिर है शीतकालीन ओलंपिक यानी विंटर ओलंपिक 2022 जो है कहाँ पर आयोजित हुआ था? तो इसका आयोजन जो है कहाँ पर हुआ था? ऑप्शन बी बीजिंग में, चाइना का राजधानी है ना बीजिंग, वहाँ पर। ट्वेंटी फोर्थ एडिशन था, मोटो था together for a shared future, mascot था इसका बीइंग ड्वेन ड्वेन। एंड 2018 का जो विंटर ओलंपिक्स था वो कहाँ पर आयोजित हुआ था? साउथ कोरिया के योंगचांग में, याद रख लेना, जो कि ट्वेंटी थर्ड एडिशन था। यहाँ पर है समर ओलंपिक्स, पिछला कौन सा प्रश्न था? विंटर ओलंपिक्स ना 2022 का। यहाँ पर समर ओलंपिक पूछा जा रहा है 2024 का किस शहर में आयोजित होगा? तो 2024 का जो है समर ओलंपिक्स आयोजित होगा ऑप्शन बी फ्रांस के पेरिस में, ये आपको याद रखना है। आगे यहाँ पर देखो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है। 2024 वाला जो है थर्टी थर्ड एडिशन है ये, जो कि कहाँ पर होने वाला है? फ्रांस के पेरिस में ना। आप बात करते हैं 2021 टोक्यो ओलंपिक की, यहाँ पर मोटो था इसका यूनाइटेड बाय इमोशन, मैस्कोट था मिराई तोबा। फ्लैग बेयरर बात करें हमारे भारत की तरफ से तो मैरी कॉम एंड मनप्रीत सिंह थे ओपनिंग में, एंड क्लोजिंग सेरेमनी में जो है बजरंग पुनिया थे। इंडिया जो है फोर्टी एट्थ स्थान पर रहा है मेडल टैली में, ये आपको याद रखना है। एंड टोटल मेडल इंडिया ने जीते थे 7, जिसमें से क्या क्या थे यहाँ पर देखो, गोल्ड एक था जो कि नीरज चोपड़ा ने जीता था जेवलिन थ्रो में, सिल्वर थे 2 एंड ब्रॉन्ज थे 4। आगे यहाँ पर देखो सब कुछ कंफर्म हो चुका है। ये जो है ना ये मैंने गलती से कर दिया, ठीक है, यहाँ पे कट मार्क, ये कॉमनवेल्थ गेम्स जो है ना आयोजित नहीं होगा ऑस्ट्रेलिया में, उसको करना था लेकिन कर दिया किसको, ये जो है समर ओलंपिक्स वाला। तो ये आपको याद रखना है, फैक्ट इंपॉर्टेंट है। 2032 समर ओलंपिक जो है थर्टी फिफ्थ एडिशन होगा, ये ब्रिस्बेन के ऑस्ट्रेलिया में आयोजित होगा, तो ये नहीं करना है, ठीक है, ये आयोजित होगा ऑस्ट्रेलिया में ही। आगे बात करें 2021 का summer Olympic thirty second edition था टोक्यो जापान में। 2024 का summer Olympic thirty third edition था फ्रांस के पेरिस में होगा। 2028 का समर ओलंपिक जो है ये आयोजित होगा यूएसए के लॉस एंजलिस में, इसको मैं पीडीएफ में सही कर दूंगा। 2026 यूथ समर ओलंपिक की बात करते होगा सेनेगल डकार में।
यहाँ पर देखो विंटर ओलंपिक्स की बात करी गई है। 2022 का विंटर ओलंपिक्स कहाँ पर आयोजित हुआ? चाइना के बीजिंग में हुआ ना। 2026 वाला होगा इटली के कर्टिना एंड मिलान शहर में। एंड 2024 का यूथ विंटर ओलंपिक्स की बात करूं, ये होगा साउथ कोरिया के गैंगवोन शहर में। आगे देखिए, in which country the 2022 FIFA men's world cup was held. FIFA men's world cup की बात हो रही है यहाँ पर, जिसे किसने जीता था? अर्जेंटीना ने जीता था ना। पूछा जा रहा है आयोजित कहाँ पर हुआ? ये आयोजित हुआ था कतर में। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। यहाँ पर देखो ट्वेंटी सेकेंड एडिशन था, ये भी 2022 में आयोजित हुआ, ट्वेंटी सेकेंड एडिशन था। चैंपियन की बात करें तो Argentina third title, runner up France, top scorer जो है यहाँ पर थे एम्बापे, जो 8 गोल्स इन्होंने किए थे। बेस्ट प्लेयर बने थे लियोनेल मेसी। एंड यह जो है फर्स्ट फीफा वर्ल्ड कप था जो कि अरब कंट्रीज में आयोजित हुआ है। 2026 फीफा वर्ल्ड कप कहाँ पर आयोजित होगा? तीन देश मिलकर करेंगे इसका आयोजन, यूएसए, कनाडा एंड मैक्सिको, जो कि ट्वेंटी थर्ड एडिशन होगा। फर्स्ट फीफा वर्ल्ड कप जो है कहाँ पर हुआ था? उरुग्वे में हुआ था 1930 में। आगे देखो, in which country will the FIFA women's world cup to be held in 2023। 2023 का फीफा वीमेंस वर्ल्ड कप पूछा जा रहा है कहाँ पर आयोजित होगा। तो यहाँ पर सही उत्तर है option D, Australia and New Zealand दोनों मिलकर इसका आयोजन करेंगे। एंड यहाँ पर देखो ये आयोजित हो चुका है, ठीक है, होगा नहीं, हो चुका है। नाइन्थ एडिशन था, चैंपियन बन गई है स्पेन। यहाँ पर इन्होंने फाइनल में हरा दिया था इंग्लैंड को। गोल्डन ग्लोव मिला है मैरी ऑप्स को जो कि इंग्लैंड के लिए खेलती हैं। गोल्डन बूट मिला है हिनाटा मियाजावा को जो कि जापान के लिए खेलती हैं। एंड गोल्डन बॉल का यहाँ पर पुरस्कार जो है मिला है आइटाना बोनमटी को जो कि स्पेन के लिए खेलती हैं। फिर यहाँ पर देखो फीफा वर्ल्ड कप लिखा हुआ है 2022 फीफा, सॉरी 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 एक मिनट, हाँ पीछे आ जाओ। 2022 FIFA under 20 women's world cup की बात हो रही है, अंडर 20 ये ध्यान देना कोस्टा रिका में होगा। अंडर 20 मेंस वर्ल्ड कप की बात हो रही है, ये होगा इंडोनेशिया में। ये तो मेन इवेंट्स जो हमने देखे पीछे, ठीक है, ये अंडर 20 वाले यहाँ पे लिखे हैं। ये है 2022 का under 17 women's world cup India में हुआ। 2023 का FIFA under 17 men's world cup जो है पेरू में होगा। बात करें यहाँ पर एशिया कप जो है होता है फुटबॉल का, वहाँ पर बात करें वीमेंस एशिया कप की तो इंडिया में आयोजित हुआ था। एडिशन था बीसवां, जहाँ पर चैंपियन बन गई थी चाइना, ठीक है, नाइन्थ टाइटल था इसका। इन्होंने फाइनल में हराया था साउथ कोरिया को, ये आपको याद रखना है। आगे देखो, पंद्रहवां पुरुष हॉकी विश्व cup, fifteenth men's hockey world cup की बात हो रही है। इसका आयोजन कराया गया है इंडिया में ही, इंडिया के उड़ीसा राज्य में हुआ था ना। तो यहाँ पर देखो चैंपियन बनी है जर्मनी, फाइनल में हरा दिया था इन्होंने बेल्जियम को। थर्ड प्लेस पर है नीदरलैंड्स। कलिंग स्टेडियम जो भुवनेश्वर में है एंड बिरसा मुंडा स्टेडियम जो है यह राउरकेला में है। तो यहीं दोनों पर जो है इसका आयोजन हुआ था तेईस से सॉरी तेरह से उनतीस जनवरी तक। एंड 2026 का जो मेंस हॉकी वर्ल्ड कप है पुरुषों वाला, वो आयोजित करेंगे बेल्जियम एंड नीदरलैंड्स दोनों मिलकर, ये याद रखिएगा फैक्ट।
आगे है in which country will the fifteenth women's hockey world cup to be held in 2022। तो वीमेंस हॉकी वर्ल्ड कप यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो इसका आयोजन जो है हुआ है स्पेन एंड नीदरलैंड्स में, याद रखिएगा। Option D A and B both सही हो जाएंगे हमारे। 2026 का जो है वीमेंस का वर्ल्ड कप या बेल्जियम एंड नीदरलैंड्स में आयोजित किया जाएगा। आगे देखो, in which country was the world games 2022 organised. World games होते हैं ना विश्व गेम्स, 2022 का इसका आयोजन कहाँ पर हुआ था? यूएसए में हुआ था। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। एंड यूएसए का देखो बर्मिंघम शहर, एक बर्मिंघम शहर इंग्लैंड में भी है जहाँ पर कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 का हुआ था। ये बर्मिंघम है यूएस वाला, जहाँ पर वर्ल्ड गेम्स 2022 आयोजित हुआ है। एंड वर्ल्ड गेम्स 2025 की बात करें तो यह चाइना के चेंगडू शहर में आयोजित होगा। यह 2025 का है, 2022 वाला बर्मिंघम यूएसए में। फिर यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट ये याद रखना पड़ेगा आपको, in which country was the basketball world cup 2023 organised. तो कहाँ पर होगा ये? ये देखो ये तीन देश ना मिलकर करने वाले हैं आयोजन इसका, इंडोनेशिया, फिलीपींस एंड जापान। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, याद रखिएगा। कब से कब तक होगा? तो अगस्त 25 से जो है सितंबर 10 तक ये चलेगा। तीन देश मिलकर आयोजित कर रहे हैं इसको एंड 19वां एडिशन है ये। आगे मेंस बॉक्सिंग वर्ल्ड चैंपियनशिप 2023, तो बॉक्सिंग की बात हो रही है, मुक्केबाजी की, तो इसका जो है कहाँ पर आयोजन होगा? ये होगा उज्बेकिस्तान में, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। एंड 2021 का जो है मेंस वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप कहाँ पर हुआ था? सर्बिया के बेलग्रेड में। 2022 वाला कहाँ पर हुआ था? ये अच्छा वीमेंस का है, ठीक है, ऊपर है मेंस का, ये नीचे वीमेंस का है। वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2022 ये कहाँ पर आयोजित हुआ? टर्की के इस्तानबुल में। यह 12वां एडिशन था 2022 वाला वीमेंस का, ठीक है। आगे देखो वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022, विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 की मेजबानी कहाँ पर होगा? एथलेटिक्स की बात हो रही है, ऑप्शन बी यूनाइटेड स्टेट्स याद रखना है। एंड वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 जो है ये अभी आयोजित हो गया है कहाँ पर? हंगरी के बुडापेस्ट में, जहाँ पर मैंने आपको बताया था ना नीरज चोपड़ा के बारे में, वो प्रश्न मैंने पीछे कराया ना आपको, वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023, तो याद रखिएगा हंगरी बुडापेस्ट में आयोजित हो चुका है। 27 जो है इसका लास्ट डेट है। फिर है फोर्थ खेलो इंडिया यूथ गेम्स, ये अब आ गए हम अपने भारत में जो आयोजित होते हैं उसमें, तो इसका आयोजन कहाँ पर हुआ है? चौथा खेलो इंडिया यूथ गेम्स का हरियाणा में हुआ है। बात करें तो हरियाणा के पंचकुला में मेन सिटी था इसका आयोजन का, मैस्कॉट था धाकड़। टॉप 3 स्टेट्स की बात करें तो हरियाणा नंबर 1 पर है, महाराष्ट्र नंबर 2 पे, कर्नाटक नंबर 3 पर है। 5 नए गेम्स यहाँ पर ऐड किए गए थे, गतका, कलरी पयट्टू जो है, थांगता, मालखंब एंड योगासन, ठीक है। थर्ड एडिशन जो था इसका खेलो इंडिया यूथ गेम्स का हुआ था असम के गुवाहाटी में।
फिर है फिफ्थ खेलो इंडिया यूथ गेम्स, ये तो चौथा मैंने पीछे कराया, अब है पांचवा। इसका आयोजन कौन सा राज्य, किस राज्य ने किया है? तो वो हुआ है मध्य प्रदेश में, याद रखिएगा। पांचवा एडिशन था, चैंपियन यहाँ पर बन गया महाराष्ट्र। महाराष्ट्र ने जो गोल्ड जीते हैं पचपन, सिल्वर जीते हैं फिफ्टी सिक्स एंड ब्रॉन्ज जीते हैं फिफ्टी, टोटल one sixty one medals जीते इन्होंने। मैस्कोट यहाँ पे थी आशा, जो कि एक फीमेल चीता है, एंड टॉर्च जो है वो अमरकंटक था। फिर बात करें यहाँ पर third edition of Khelo India university games, पीछे थे यूथ गेम्स, अब आ गया यूनिवर्सिटी गेम्स। तो इसका कहाँ पर आयोजन हुआ है 2023 वाला? तो इसका आयोजन हुआ है उत्तर प्रदेश में, याद रखिएगा। एंड बात करें तो चार सिटी जो है मिलकर इसको आयोजित किए हैं, उत्तर प्रदेश के लखनऊ, वाराणसी, ग्रेटर नोएडा एंड गोरखपुर, ठीक है, याद रखना है। शूटिंग जो इवेंट्स था ना वो जो है न्यू दिल्ली में आयोजित हुआ। तो क्या पता इस तरह का प्रश्न पूछ लिया जाए कि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स जो है 2023 का, उसका शूटिंग इवेंट्स कहाँ पर आयोजित हुआ था? तो वैसे तो आयोजन कहाँ पे कंप्लीट हो रहा है उत्तर प्रदेश में, लेकिन शूटिंग इवेंट जो है सिर्फ न्यू दिल्ली में आयोजित हुआ है। मैस्कोट था जीतू, जो कि बारह सिंघा है एक। टॉप थ्री यूनिवर्सिटी की बात करें तो पंजाब यूनिवर्सिटी नंबर वन पर रहा है, दूसरे पे है गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी, थर्ड पर है जैन यूनिवर्सिटी, याद रखना। फिर आगे यहाँ पर देखो ट्वेंटी ट्वेंटी नहीं, सेकंड खेलो यूनिवर्सिटी गेम्स की बात हो रही है, पीछे थर्ड खेलो यूनिवर्सिटी गेम्स बात किया ना, अब है सेकंड। यहाँ पर बेंगलुरु कर्नाटक में इसका आयोजन हुआ था, मैस्कोट था वीरा। टॉप थ्री यूनिवर्सिटी की बात करें तो Jain university number one, L P U number two, number three पे थे Punjab university. Two new games आयोजित यहाँ पर किए गए थे, योगासन एंड मालखम। फर्स्ट एडिशन उड़ीसा में हुआ था, तो फर्स्ट एडिशन जो है यूनिवर्सिटी गेम्स का उड़ीसा, सेकंड जो है बेंगलुरु में, थर्ड उत्तर प्रदेश में। आगे है वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप 2025 जो है कहाँ पर आयोजित होगा? तो इसका आयोजन किया जाएगा साउथ कोरिया में, याद रखिएगा। साउथ कोरिया का देखो गांगजू एक शहर है, वहाँ पर होगा। आगे है which country will host the tenth men's rugby world cup, rugby की बात हो रही है, तो इसका आयोजन कहाँ पर होगा? ये होगा फ्रांस में, ये याद रखना है। फिर है वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप 2026, बैडमिंटन का चैंपियनशिप 2026 पूछा जा रहा है, तो इसका आयोजन जो है हमारे भारत में होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो भी भारत में इवेंट्स होने वाले हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो याद रख लेना। एंड बात करें तीसवां एडिशन होगा इसका, दो हज़ार बाईस का जो है ना वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप ये हुआ था जापान के टोक्यो में। 2023 की बात करें तो ये कहाँ पर हुआ? डेनमार्क के कोपेनहेगन में। 2025 का हुआ फ्रांस के पेरिस में। 2026 का आयोजन हुआ नहीं यार, 2025 वाला तो होगा, ठीक है। 2026 का जो है हमारे भारत में आयोजित होगा, तो यहाँ पर देखो लिस्ट दी गई है, ठीक है, ये याद रख लेना। फिर आगे यहाँ पर उबेर कप होता है बैडमिंटन से रिलेटेड, एंड थॉमस कप जो थॉमस में मेंस खेलते हैं, उबर कप में जो वीमेन खेलती हैं। तो उबर कप 2022 का चैंपियन रहा है साउथ कोरिया, फाइनल में हराया चाइना को। एंड थॉमस कप 2022 की बात करें तो वहाँ पर इंडिया ने जीता था, इंडिया का फर्स्ट टाइटल है ये थॉमस कप का। एंड फाइनल में इंडिया ने किसको हराया था? इंडोनेशिया को। एंड यह मैच कहाँ पर आयोजित हुए थे? थाईलैंड के बैंकॉक में।
यहाँ पर देखो पूछा जा रहा है कोपा अमेरिका फुटबॉल चैंपियनशिप 2024 कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो इसका आयोजन होगा ऑप्शन डी इक्वाडोर में। एंड 2021 का जो चैंपियन है वो रहा है अर्जेंटीना, 15वां खिताब जीता था अर्जेंटीना ने। एंड 2028 का कहाँ पर होगा? पराग्वे में। 2024 का तो है इक्वाडोर, 28 का कहाँ पर होगा? पराग्वे में। 2021 का जो है अर्जेंटीना में, अर्जेंटीना इसकी चैंपियन रही थी, ठीक है। यूएफा यूरो 2024 की बात करते हैं, जर्मनी में आयोजित होगा। फिर कुछ अदर स्पोर्ट्स इवेंट्स हैं आपके लिए मैंने लिख दिए हैं, देखो कंप्लीट वीडियो है ना इसलिए सब कुछ मैंने कवर कराया है। Under 17 Asian junior squash individual championship की बात करें तो यह चाइना में आयोजित हुआ। Fourth Asian hockey championship trophy अभी हमारे भारत में आयोजित था चेन्नई में। ये इंडिया ने फाइनल में किसका हरा दिया था? मलेशिया को, याद होगा आपने पढ़ा भी होगा। फीसू वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 जो है चाइना के चेंगडू में। And ISSF junior world championship जो है ये कहाँ पर आयोजित हुआ है? साउथ कोरिया में। एंड इंडिया का स्थान यहाँ पर रहा है सेकेंड। तो आज की वीडियो में इतना ही था। ये आपके लिए प्रश्न है कि 2023 का आईपीएल का खिताब किसने जीता है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। एंड बाकी ऑरेंज का पर्पल कैप भी आप लिख सकते हो। अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल चाहते हो तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए Indo Pathshala, वहाँ पर आपको कंप्लीट पीडीएफ प्रोवाइड कराए जाते हैं सभी लेक्चर्स के। एंड अगर आप आगे एसएससी एमटीएस के एग्जाम देने वाले हो तो music and gharana, festival and fair GK, इस तरह के जो टॉपिक है ना स्टैटिक जीके के, हमने सारे कवर करा रखे हैं अपने चैनल पे, तो उन सबको आप जाकर देख सकते हो। Thank you for watching video, thank you so much.